डियर स्टूडेंट्स, जब हम लोग वर्ल्ड वाइड वेब को ब्राउज़ कर रहे होते हैं तो हम लोग एच टी टी पी के प्रोटोकॉल को यूज़ कर रहे होते हैं। H T T P protocol by itself unencrypted होता है। दैट मीन्स कि हमारी जो कम्युनिकेशन है वो सिक्योर नहीं होती है। अब अगर आप एक ऐसी वेबसाइट होस्ट कर रहे हैं जो एच टी टी पी प्रोटोकॉल पर रन हो रही है, तो आप और उसके अंदर आप यूज़र से जो है वो पासवर्ड ले रहे हैं अपनी वेबसाइट में लॉगिन करने के लिए, या फिर कोई आपके पास प्राइवेट सिक्योर इंफॉर्मेशन है जो आप डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहते, तो आप एच टी टी पी के साथ उसको सिक्योर नहीं कर सकते, क्योंकि आपके पास मुख्तलिफ मीडिया से गुज़र के आपके पास वो इन्फॉर्मेशन जाएगी और उस मीडिया के अंदर से उसको जो है वो स्निफ किया जा सकता है, इन्फॉर्मेशन को जो है वो रीड किया जा सकता है बाय अनवांटेड अथॉरिटीज़। तो इस चीज़ को हल करने के लिए हमारे पास hyper text transfer protocol secure है, जिसके अंदर हमारे पास कम्युनिकेशन जो है वो सिक्योर हो जाती है। Let's let's look into H T T P S. जब आप एक वेबसाइट विज़िट कर रहे होते हैं तो आपको जो जहाँ पे आप यू आर एल टाइप कर रहे होते हैं, एड्रेस बार के लेफ़्ट साइड पे आपको एक लॉक का सिंबल नज़र आता है। ये एक्चुअली इस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा होता है कि जो कम्युनिकेशन है वो आपके पास सिक्योर है, और यू आर एल के अंदर भी आपको एच टी टी पी एस जो है वो नज़र आ रहा होगा। जब आप उसको क्लिक करते हैं तो आपको उसकी इंफॉर्मेशन मिल जाती है कि आपके पास इसके अंदर जो है वो जो सर्टिफिकेट है और जो वेरिफिकेशन है वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन प्रोवाइड कर रही है, और मोर इन्फॉर्मेशन को आप क्लिक करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा डिटेल्स भी मिल जाएंगी। एच टी टी पी एस के अंदर हमारे पास क्या होता है, बेसिकली हमारे पास एक सिमेट्रिक इंक्रिप्शन को यूज़ कर रहा होता है H T T P S. Main mechanism इसके अंदर ये होता है कि जब क्लाइंट सर्वर से कम्युनिकेट करना चाहता है और सिक्योर कम्युनिकेशन करना चाहता है, इंक्रिप्टेड कम्युनिकेशन करना चाहता है, तो क्लाइंट कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो सर्वर को भेजता है, जिस तरह उसके अंदर टाइम शामिल होता है, साइफर्स की लिस्ट शामिल होती है, एस एस एल का जो वर्जन है क्लाइंट पे वो शामिल होता है, और फिर जो साइफर्स की लिस्ट भेजता है ब्राउज़र जो सपोर्ट कर रहा होता है साइफर्स को, उसमें से सर्वर जो है वो चूज़ करके बता देता है कि ये साइफ़र हम लोग यूज़ करेंगे कम्युनिकेशन के लिए, और फिर साथ सर्वर जो है वो एक पब्लिक की ट्रांसफ़र कर देता है और एक सर्टिफिकेट जो है वो ट्रांसफ़र कर देता है। अब ये चीज़ें जब क्लाइंट साइड पे आ जाती हैं तो फिर जो क्लाइंट है वो वेरीफाई करता है कि सर्टिफिकेट वैलिड है या नहीं। उसके लिए हमारे पास सर्टिफिकेशन सर्टिफिकेट अथॉरिटीज़ होती हैं जिनके थ्रू वेरीफाई किया जा सकता है, और फिर ये कि क्लाइंट ख़ुद भी जो है वो एक सर्टिफिकेट को वेरीफाई कर सकता है, लेकिन उसके अंदर एक वार्निंग आ जाएगी।
आपके पास जब ये इंफॉर्मेशन आ जाती है तो फिर जो पब्लिक की भेजी होती है सर्वर ने, उसकी बेस पे एक प्री मास्टर सीक्रेट की जो है वो जनरेट होती है, वो सर्वर को भेज दी जाती है और उसकी बेस पे सिमेट्रिक की कंप्यूट होती है, जिसकी मदद से क्लाइंट और सर्वर जो हैं वो दोनों मैसेजेस को इंक्रिप्ट कर सकते हैं और डिक्रिप्ट कर सकते हैं। इस मैकेनिज़्म के बाद जो है वो क्लाइंट और सर्वर का जो हैंडशेक है, जिसे एस एस एल हैंडशेक भी कहते हैं, वो कंप्लीट हो जाता है और इसके बाद से जितनी भी कम्युनिकेशन होगी वो हमारे पास सिक्योर कम्युनिकेशन होगी, क्योंकि क्लाइंट ने जब सर्वर को कोई डाटा भेजना है तो उसको इनक्रिप्ट करके भेजेगा और सर्वर के पास क्योंकि सिमेट्रिक की है तो वो उसको डिक्रिप्ट कर सकता है और इसी तरह वो जो क्लाइंट को इन्फॉर्मेशन भेज रहा होगा वो भी इनक्रिप्टेड होगी और उसको बीच में से ब्रेक करना जो है वो is not an easy task. Certificate और अथॉरिटीज़ की अगर बात करें तो हमारे पास सर्टिफिकेट के अंदर बेसिकली इंफॉर्मेशन होती है कि हमारे पास का कॉमन नेम क्या है, ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है, हमारे पास इसकी वैलिडिटी की ड्यूरेशन क्या है एंड सो ऑन। और जब ये हमारे पास इंक्रिप्टेड फॉर्म में ट्रांसफ़र होता है तो हमारे पास उसके इस किस्म का आपको जो है वो स्क्रैम्बल टेक्स्ट जो है वो नज़र आएगा। सर्टिफिकेट्स को सर्टिफिकेट अथॉरिटीज़ जो होती हैं वो वेरीफाई कर रही होती हैं। बहुत सी सर्टिफिकेट अथॉरिटीज़ हैं, we will have a look at list of few of them. और बेसिकली वो ये बता रहे होते हैं कि जो सर्वर जो सर्टिफिकेट भेज रहा है, ये सर्वर जो है वो ये एक वैलिड ऑर्गेनाइजेशन है और ये जो सर्टिफिकेट है ये एक वैलिड सर्टिफिकेट है। आप सर्टिफिकेट की जो अथॉरिटीज़ हैं उनको आप अपने ब्राउज़र के अंदर जाके देख भी सकते हैं। वहाँ पे आपके पास जो मुख्तलिफ सर्टिफिकेट अथॉरिटीज़ हैं, प्री डिफाइंड लिस्ट जो है वो आपके ब्राउज़र के अंदर होगी। जब कोई सर्टिफिकेट आपका कंप्यूटर रिसीव करता है, ब्राउज़र रिसीव करता है, तो इनमें से किसी रेलेवेंट जो सर्टिफिकेट अथॉरिटी है वो इसको वेरीफाई कर देती है कि सर्टिफिकेट वैलिड है या नहीं। अगर आपके पास कोई ऐसा सर्टिफिकेट आ जाता है जो वेरीफाइबल नहीं होता तो फिर आपको एक वार्निंग आती है। जो न्यू वर्जन है ब्राउज़र के उसके अंदर वार्निंग है वो थोड़ी डिफरेंट टाइप की हो सकती है और उसके अंदर आपके पास ये आ जाता है कि जी ये जो सर्टिफिकेट है ये वेरीफाई नहीं हो सकता और आप जो है वो इस वेबसाइट को विज़िट करना चाहेंगे या नहीं। तो जो मेन ऑप्शन होती है वो यही होती है कि get me out of here. लेकिन यह कि अगर आप समझते हैं कि ये एक रिलायबल जो है वो सर्वर है तो फिर आप understand I understand the risk को क्लिक करके ब्राउजिंग जो है वो कंटिन्यू कर सकते हैं। जो नए वर्जन है ब्राउज़र्स के उसके अंदर इसको कंटिन्यू करना जो है वो थोड़ा सा और मुश्किल हो गया है या बाज़ वर्जन्स हैं जिसके अंदर सपोर्टेड नहीं होता।
जब आपने अपनी वेबसाइट को एच टी टी पी से एच टी टी पी एस पे ट्रांसफ़र करना है तो ये सिंपल ये नहीं होगा कि आप प्रोटोकॉल चेंज कर लेंगे। देखें, आपके पास वेबसाइट के अंदर कुछ यू आर एल्स होंगे जो एच टी टी पी से शुरू हो रहे होंगे। You have to change them to H T T P S. You need to make sure कि आपकी वेबसाइट में जितने भी लिंक्स हैं वो आपके पास एच टी टी पी एस को यूज़ कर रहे हो। अगर आप कोई फ्रेमवर्क यूज़ कर रहे हैं लारावेल का और उसके अंदर आप जो यू आर एल जनरेट कर रहे हैं वो आप यू आर एल के थ्रू कर रहे हैं, तो फिर आपके पास जो फाइनल जो जब आपकी वेबसाइट डिप्लॉय होगी, अगर वो एच टी टी पी एस के ऊपर रन हो रही है तो आपके पास वो जो यू आर एल्स हैं वो भी आपके पास सिक्योर्ड यू आर एल्स जो हैं वो जनरेट होंगे। आपके पास जो कंटेंट्स होते हैं वो टाइम मिक्स कंटेंट्स होते हैं, उसके अंदर कुछ U R Ls H T T P के साथ शुरू हो रहे होते हैं, कुछ H T P H T T P के साथ शुरू हो रहे होते हैं। जिस तरह आपके पास लिंक्स के जो इंटरनल्स इंटरनल लिंक्स होते हैं एक वेबसाइट में, वो हो सकता है कि आपके पास एच टी टी पी के अंदर ही हों। आप एच टी टी पी वाले लिंक को अगर क्लिक करते हैं तो आप एच टी टी पी के प्रोटोकॉल के थ्रू आप उस वेबसाइट को विज़िट कर रहे होंगे। इसी तरह अगर आप सी डी एन्स को यूज़ कर रहे हैं, वो एट टाइम्स आपके पास एच टी टी पी को यूज़ कर रहे होते हैं। आपके पास जो है पी एच पी के थ्रू जो कोड जनरेट हो रहा है, हो सकता है वो hard coded U R Ls H T T P के साथ जनरेट कर रहा हो, that would not be transferred over secure protocol. और इसी तरह आपके पास जो एच टी एम एल के लिंक्स हैं, जो एच टी एम एल का कोड है, हो सकता है उसके अंदर जो एच रेफ के अंदर जो आपने एट्रीब्यूट यूज़ किया हुआ है उसके अंदर आप एच टी टी पी यूज़ कर रहे हो। और ये भी हो सकता है कि कोई एक एक्सटर्नल वेबसाइट है, उससे जो आपकी वेबसाइट का लिंक है वो एच टी टी पी के थ्रू है, एच टी टी पी एस के थ्रू नहीं है, तो वो भी फिर इनसिक्योर चैनल जो है वो यूज़ होगा। तो जस्ट मेक श्योर कि आप जो है वो अपनी वेबसाइट को जो है वो अगर उसके अंदर सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है तो आप हर एक लिंक को जो है वो एच टी टी पी एस के साथ यूज़ कर रहे हैं। और अगर आपके पास कोई रिक्वेस्ट आती है एच टी टी पी वाले यू आर एल के ऊपर तो आप उसको रीडायरेक्ट कर दें उसका जो H T T P S version है उसके थ्रू।